सुभान खान, क्या आपका अलाह पश्चिम में रहता है? वह पूरब में क्यों नहीं रहता? सुभान दादा की लंबी सफेज चमकती दाढ़ी में अपनी नन्ही उंगलियों को घुसाते हुए मैंने पूछा अपनी लंबी बाहों की दाहिनी हथेली मेरे सिर पर सहलाते हुए उन्होंने कहा नहीं बबुआ, अल्लाह तो पूरा पश्चिम उत्तर दखिन सब और है तो फिर आप पश्चिम मुखड़े होकर ही नमाज के उपढ़ते हैं पश्चिम और से मुलक में अल्लाह के रसूल आये थे जहां से रसूल आये थे, वहां हमारे तीरत हैं हम उन्ही तीरतों की और मुह करके, अल्लाह को याद करते हैं सुभान दादा की सफेद दाड़ी मूच के बीच, उनके सफेद दाँच चमक रहे थे कुछ देर तक मुझे दुलारते रहे, फिर कुछ रुक कर बोले, अच्छा, जाईए, खेलिए, मैं जरा काम पूरा कर लूँ मजदूरी भर पूरा काम नहीं करने से, अल्लाह नाराज हो जाएंगे क्या आपके अल्लाह बहुत गुसेवर हैं, मैं तुनक कर बोला सुभान दादा बड़े जोरों से हस पड़े, फिर एक बार मेरे सिर पर हथेली फेरी और बोले, बच्चों से वे बहुत खुश रहते हैं बबुआ, वे तुम्हारी उम्र दराज करें ये कहकर मुझे अपने कंधे पर ले लिया, मुझे लेते हुए दीवार के नजदीक आए, वहां उतार दिया और जट अपनी कढ़नी और बसुली से दीवार पर काम करने लगे सुभान खां एक अच्छे राज समझे जाते हैं, जब जब घर की दीवारों पर कुछ मरम्मत के जरूरत होती है, उन्हें बुला लिया जाता है आते हैं, पांच साथ दिन यहीं रहते हैं, काम खत्म करके चले जाते हैं एक दिन बच्पन के आवेश में मैंने उनसे पूछ लिया, दादा, क्या आपके रसूल साहब के भी दाड़ी थी? हाँ, हाँ, थी, बड़ी खूब सूरत, लंबी सुनहरी, अब भी उनकी दाड़ी के कुछ बाल मक्का में रखे हैं, हम अपने तीरत में उन बालों के भी दर्शन करते हैं, बड़े होने पर जब मुझे दाड़ी होगी, मैं भी दाड़ी बढ़ाऊंगा दादा, खूब लं कहानिया कहीं, मेरा मन बहला कर वे फिर अपने काम में लग गए, मुझे मालूम होता था कि काम और अल्लाह यही दो चीजें संसार में उनके लिए सबसे प्यारी हैं, काम करते हुए अल्लाह को नहीं भूलते थे, और अल्लाह से फुरसत पाकर फिर जट काम में जुट जाना अपना पवित्र करतव्य समझते थे, काम और अल्लाह का यह सामन जस्य उनके दिल में प्रेम की वह गंगा बहाता रहता था, जिसमें मेरे जैसे बच्चे भी बड़े मजे से डुबकियां लगा सकते थे, नानी ने कहा, सवेरे नहा खालो, आज तुम्हें हुसैन साहब के ताजिये में जाना होगा, सुभान खां आते ही होंगे। मैं नहाध होकर, पहन ओड कर, इंतजार ही कर रहा था, कि सुभान दादा पहुच गए, मुझे कंधे पर लिया और अपने गाउं ले गए, उनका घर क्या था, बच्चों का अखाड़ा बना हुआ था, पोते पोतियों, नाती नातीनों की भरमार भी उनके घर में, मेरी उम पहुचा, सुभान दादा की बूढ़ी बीवी ने मेरे गले में एक बद्धी डाल दी, कमर में घंटी बांदी, हाथ में दो लाल छणिया दे दी, और उन बच्चों के साथ मुझे लिए दिये करवला की ओर चली, दिन भर उचला कूदा, तमाशे देखे, मिठाईयां उड़ाई और शाम को फिर सुभान दादा के कंधे पर घर पहुच गया, इद बकरीत को न सुभान दादा हमें भूल सकते थे, न होली दिवाली को हम उन्हें, होली के दिन नानी अपने हाथों से पुए खीर आदी परोज कर सुभान दादा को खिलाती, और तब मैं ही अपने हाथों से अबीर लेकर उनकी दाढ़ी में मलता, मैं भी कुछ बड़ा हुआ, उधर दादा भी आखिर हज कर ही आए, अब मैं बड़ा हो गया था, जब मैं छुट्टी में शहर के स्कूल से लोटा दादा घर पहुँचे, इधर उनके घर की हालत भी काफी अच्छी हो चली थी, दादा के पुण्य और लायक बेटों की महनत से काफी पैसे इकठे हो गए थे, हज से लोटने के बाद सुभान दादा का ज़्यादा समय नमाज बंदगी में ही बीतता, दिन भर उनकी जबान अल्लाह की रट लगाए रहती, अब तक उनकी बुजुर्गी की धाक जम चुकी थी, बड़े बड़े जगणों की पंचायतों में दूर दूर के हिंदु मुस मस्जिद बनाने का, मेरे मामा का मंदिर उन्होंने ही बनवाया था, उन दिनों वे साधारन राज थे, तो भी कहा करते थे, अल्लाह ने चाहा तो मैं भी एक मस्जिद जरूर बनाऊंगा, अल्लाह ने चाहा और वैसा दिन आया, उनकी मस्जिद भी तयार हुई, गाउं के ह लायक एक छोटी सी मस्जिद, लेकिन बड़ी ही खोबसूरत, दादा ने अपने जिन्दगी भर की अरजित कला इसमें खर्च कर दी, हाथ में इतनी ताकत नहीं रह गई थी, कि अब खुद कढ़नी या बसुली पकड़ें, लेकिन दिन भर बैठे बैठे एक एक इट की जो बेल बूटे काढ़े गए थे, उनके सारे नक्षे उन्हों ने ही खीचे थे, और उनमें से एक एक का काढ़ा जाना उनकी ही बारीक निगरानी में हुआ था, मेरे मामा जी के बगीचे में शीशम सकुए कटहल आधी इमारतों में काम आने वाले पेड़ों की भरमार थी मस्जित की सारी लकडी हमारे ही बगीचे से ली गई थी, जिस दिन मस्जित तैयार होई थी, सुभान दादा ने आस पास के गामों के प्रतिश्ठित लोगों को निवता दिया था, जितने मुसल्मान थे, सबने उसमें नमाज पढ़ी थी, जितने हिंदू आये थे, उनके स प्रबंध किया गया था, अब तब ही लोग उस मस्जित के उद्गाटन के दिन के सुभान दादा के महमान दारी भूले नहीं हैं।